दुस्तों कर आभी एक यूटूबर बनना चाहते हैं और आपके पास भी DSLR कैमरा नहीं है तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने स्मार्टफोन से अपने मोबाइल से ही यूटूब के लिए या फिर इंस्टागराम, फेस्बुक इन सभी प्लेट दिये गयé बाइडिफॉल्ट कैमडा जिससे आप फोटो इजcket करते हैं वही हमारा बाइडिफॉल्ट कैमरा होता है carved on आक उसमें आपको कई सारे फैसिलिटude नहीं मिलतीह ना ही आप उसमें आप करना इस हैं सभी को problem को solve करने के लिए को एक application download करना जिस application का नाम है open camera अपर डाँवलोड करने लिए अपने mobile के play store तो वहाँ पे आपको open camera search करने के बाद first page पे देखने को मिलेगा महाँ से आप easily download कर सकते हैं download करने के बाद उसको open कर लेना open करने के बाद आप यहाँ पे ISO, bit rate, frame rate, exposure और external mic भी यूज़ कर सकते हैं किस तरह से सब कुछ setting करना है कुछ आपको step by step explain करेंगे ओभी mobile के skin दोस्तों यहाँ पे skin recording को on करने के बाद आपको जिस application को आपने download किया उसी को open कर लेना है open open करने के बाद आपको क्या करना है simply से यहाँ पे अलाव पर क्लिक कर देना करने के बाद सबसे फर्स्ट सेटिंग हमारा होता यहाँ पर face detection इसको enable कर देना face detection को enable करने से होगा कि आपकी वीडियो को सूट करते समय यहाँ आपके face को डिडेक्ट करेगा जो कि किलियर रखेगा second क्या होता यहां से टाइमर भी आप सेलेट कर सकते हैं कि कितने टाइम तक आप तो यहां पे हम कुछ भी नहीं करेंगे off रहने देंगे उसके बाद आपको उसकी नीचे थोड़ा से स्क्रोल करके जाना यहां पर आपको आ जाना है वीडियो सेटिंग पर वीडियो सेटिंग पर सेंपली किलिक कर देना किलिक करने के बाद उसके बाद सबसे उपार आपको होता है यहां पर वीडियो रेजुलेशन पर आपको किलिक कर देना किलिक करने के बाद यहां पर आल्रेडी हमारा थर्ड सेटिंग हमारा होता है maximum duration आप वीडियो पर unlimited ही रहने दिना है कि आप कितने टाइम तक अपने वीडियो को suit करना चाहते हैं तो उसका कोई भी limited time तो नहीं हो सकते हैं कभी 2 बी मिनट हो सकते हैं कभी 5 बी मिनट तो उसको हम unlimited पर रहने देंगे ताकि जितना भी बड़ा आप वीडियो को suit करना चाहिए उतना वड़ाप कर सकते हैं उसके बाद क्या करना है आपको यहां पर restart video after maximum duration तो इसको भी नहीं कुछ करना है उसके बाद नीचे आना है यहां पर record आईडियो तो हमारा इनिवल होता है उसके बाद आपको उसकी second नमर पर आपको यहां पर आ इसली यूज कर सकते हैं आपका support करेगा जो कि आपके mobile में जो default camera होता हो उसमें आपको इन सभी का facility नहीं मिलता है इन सभी का सुविदा नहीं होता है जो कि हमारा open camera में सब कुछ सुविदा मिलता है यह सारा setting हमारा हो